Namaskar kisan bhaiyo, आप सबका स्वागत है एक और नई video में। किसान भाइयों, आज की video में हम बात करेंगे सरसों की नंबर वन वैरायटी जो कि पायोनियर कंपनी की 45S46 नाम से आती है। इस वैरायटी के बारे में जो भी किसान सरसों की बिजाई करता है तो वो इस वैरायटी के बारे में ज़रूर जानता है। शायद ही कोई किसान ऐसा होगा जो इस वैरायटी के बारे में नहीं जानता हो। तो आज की video में हम बात करेंगे इस एक वैरायटी की खासियत और इसके कुछ कमियों के बारे में। तो चलिए किसान भाइयों, आज का video शुरू करते हैं। यह वैरायटी पिछले कई सालों से उत्पादन के अंदर सबसे बेस्ट वैरायटी साबित हो रही है किसान भाइयों। इस बात में कोई शक नहीं है क्योंकि यह वैरायटी बहुत ही पॉपुलर वैरायटी है और बहुत ज़्यादा उत्पादन दे रही है। इस कारण हर किसान भाई इस वैरायटी के बारे में अवश्य जानता है। इसके साथ ही इस वैरायटी में दो कमियां भी है, इन कमियों के बारे में भी हम चर्चा करेंगे इस video में, इसलिए इस video को आप पूरा ज़रूर देखें। किसान भाइयों, बात करें इस 45S46 वैरायटी की कि यह किस प्रकार की मिट्टी के लिए सबसे बेस्ट वैरायटी होती है और इसकी हाइट कितनी जाती है, इसकी हमें बीज दर प्रति एकड़ कितनी काम में लेनी होती है, इसके साथ ही इसका उत्पादन हमें कितना मिलता है, यह वैरायटी है कितने दिन की। साथ में ही बात करेंगे इसके अंदर तेल की मात्रा की कि जो ये वैरायटी है इसकी जो उपज हमें प्राप्त होती है उसके अंदर हमें तेल की मात्रा कितनी मिलती है। क्योंकि आप सब जानते हैं आजकल बाज़ार के अंदर भाव हमें तेल की मात्रा के हिसाब से मिलता है। जिस सरसों के अंदर तेल की मात्रा ज़्यादा होती है उसका भाव भी हमें ज़्यादा मिलता है। अब बात करते हैं किसान भाइयों पॉइंट बाई पॉइंट। ये सबसे पहले बात आती है कि यह वैरायटी किस प्रकार की मिट्टी में हम लगा सकते हैं। तो किसान भाइयों, इस वैरायटी को लगाने के लिए हमारी जो भूमि है वो मध्यम से भारी भूमि होनी चाहिए, यानी कि यह वैरायटी मध्यम से भारी मिट्टी के लिए सबसे बेस्ट वैरायटी रहेगी। हल्की मिट्टी के लिए यह वैरायटी अच्छी नहीं है किसान भाइयों। यानी कि जो ज़मीन मध्यम से भारी ज़मीन होती है उसके अंदर अच्छी मात्रा में पोषक तत्व होते हैं और वह उपजाऊ भी होती है। इस प्रकार की ज़मीन इसके लिए सबसे ज़्यादा सूटेबल रहती है। इसके बाद में बात आती है इसके बिजाई के समय की। तो किसान भाइयों, यह जो वैरायटी है यह अगेती वैरायटी है, यानी कि अगर हमें इसका सर्वोत्तम उत्पादन लेना है तो हमें इसकी बुआई अगेती करनी होगी, तभी यह हमें सबसे ज़्यादा उपज दे के जाएगी। अब बात करें कि इसकी टाइमिंग क्या रहने वाली है बिजाई की, तो हम इसे 25 सितंबर से 15 अक्टूबर के बीच के अंदर हमारे खेत के अंदर इसकी बिजाई हम कर सकते हैं। यह जो समय होता है यह इस वैरायटी की बिजाई के लिए सबसे बेस्ट समय होता है किसान भाइयों। अब बात करते हैं कि अगर जब हम इसकी बिजाई करते हैं इसके बाद में इसके पौधे की हाइट क्या रहने वाली है। तो किसान भाइयों, इस किस्म के जो पौधे होते हैं उनकी हाइट जो औसतन हम बात करें तो 160 से 180 सेंटीमीटर के बीच में इसके पौधों की हाइट रहती है। और इस वैरायटी के अंदर ब्रांचिंग नीचे से स्टार्ट हो जाती है, यानी कि इसका पौधा बहुत अच्छा बनता है।
यह वैरायटी 125 से 130 दिन की वैरायटी होती है, यानी कि 125 से 130 दिन में यह वैरायटी पककर तैयार हो जाएगी। अब बात करते हैं इसकी उपज की तो किसान भाइयों, यह हमें अगर हम सही समय पर इसकी बिजाई करते हैं और वातावरण इसके अनुकूल रहता है तो यह हमें 12 से 15 क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से उपज देकर जाती है, जो कि बहुत अच्छा उत्पादन होता है सरसों का। इस प्रकार यह वैरायटी सरसों के उत्पादन में सबसे टॉप पर रहती है, इसीलिए हर किसान भाई की पहली पसंद है यह वैरायटी। किसान भाई अब बात करें इसकी, इसमें तेल की मात्रा की तो इस वैरायटी के दानों में चालीस से बयालीस प्रतिशत तक तेल की मात्रा होती है। इसी कारण इसके अंदर लेब सबसे ज़्यादा आती है और इसका उत्पादन के अंदर तो कोई कंपटीशन है ही नहीं। अब बात करते हैं इस वैरायटी के अंदर जो दो कमियों की हमने बात करी है, उन कमियों के बीच के अंदर दो ऐसी कौन सी कमियां हैं जिस कारण से किसान यह वैरायटी नहीं लगाना चाहता है अपने खेत में। तो किसान भाइयों, सबसे पहली जो समस्या इसके अंदर आती है वो आती है कि इस किस्म के अंदर पाले की समस्या सबसे ज़्यादा रहती है, यानी कि जब भी कोहरा पड़ता है, बर्फ़ पड़ती है, यानी कि टेम्परेचर जैसे ही डाउन जाता है तो इस वैरायटी की जो फलियां होती है, जितनी भी फलियां आई हुई होती है उसके अंदर जो दाने होते हैं वो पूर्णतया ख़त्म हो जाते हैं। यानी कि यह फसल अगर पाले की चपेट में आ जाती है ना तो इसका उत्पादन बिल्कुल भी नहीं होता है। यह इसके अंदर सबसे बड़ी कमी है जिस कारण से किसान भाई मार खा जाते हैं। किसान भाइयों, वैसे तो हर किस्म के अंदर ही पाला मारने की समस्या रहती है, लेकिन अन्य किस्मों के मुकाबले इस किस्म के अंदर पाला मारने की समस्या अधिक है। इस कारण से जब यह किस्म पाले की चपेट में आ जाती है तो इसका उत्पादन ना के बराबर भी हो सकता है। अब बात करते हैं इसकी दूसरी सबसे बड़ी कमी की। यह वैरायटी पककर तैयार हो जाती है और इसकी जो फसल है वो हम इसका सूखने का इंतज़ार करते हैं कि जब इसकी फसल सूख जाएगी तो हम इसे कंबाइन से हार्वेस्ट करेंगे, तो उस समय इसके अंदर फलियां झड़ने की समस्या सबसे ज़्यादा रहती है। इस कारण से हम इसके अंदर कंबाइन का यूज़ करके नहीं निकाल सकते हैं। इस कारण इसे हमें हल्की, जब यह इसके अंदर नमी की मात्रा रहती है दानों में, उस समय हमें इसकी कटाई करनी होती है, अन्यथा इसके अंदर फली झड़ने की समस्या सबसे ज़्यादा रहती है। इन कमियों के अलावा अगर वातावरण बिल्कुल अनुकूल रहता है, पाले की समस्या नहीं आती है, इसके साथ ही हम इसकी कटाई समय पर करते हैं और इसके अंदर सभी पोषक तत्व देते हैं, तो उत्पादन के मामले में इस वैरायटी का कोई कंपटीशन नहीं है। इसलिए किसान भाइयों, आप इस वैरायटी की बुआई कर सकते हैं, लेकिन बुआई करने से पहले हमें इन दो बातों का विशेष ध्यान रखना है कि एक तो हमें इसकी कटाई समय पर करनी है और इसकी बुआई भी हमें समय पर करनी है। अगर हम इसकी बिजाई के अंदर देरी करेंगे तो इसका उत्पादन घटता जाएगा। किसान भाइयों, आज की वीडियो में हमने बात करी सरसों की नंबर वन वैरायटी पैंतालीस से छियालीस की। उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। इसे ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।